आजकल सिजेरियन के रेट बढ़ गए हैं। उसका एक कारण ये भी है कि जो normal delivery के लिए दर्द सहन करने की जो क्षमता होती है लड़की में, वो थोड़ी सी कम हो गई है। आधी लड़कियां सिर्फ और सिर्फ ये दर्द की वजह से, दर्द सहन ना करना पड़े उसकी वजह से ये बोल देती है कि मुझे सिजेरियन कर लेना है। और आधी लड़कियां वहाँ पे यदि दर्द सहन करती भी है तो उसका बच्चेदानी का मुख नहीं खुल पाता है, जिसके चलते उसको ये दिक्कत आती है कि आखिरी में उसको वहाँ पे सिजेरियन कराना पड़ता है। तो बच्चेदानी का मुख खुल क्यों नहीं पाता है? पहले हमारे मम्मी के ज़माने में इतनी जल्दी normal delivery हो जाती थी, इजीली हो जाती थी, सबकी normal delivery होती थी। और अभी जितने भी सुनो आप वहाँ पे सीजर के रेट ज़्यादा होंगे normal delivery के कंपेयर में। तो क्यों वहाँ पर normal delivery हो नहीं रही है, बच्चेदानी का मुख खुल क्यों नहीं रहा है? क्योंकि हमारी लाइफस्टाइल चेंज हो गई है, हमारा काम करने का तरीका चेंज हो गया है। पहले सब काम बैठ के करते थे लेडीज़, खड़े होते करते थे, तो उसके जो थाई मसल्स होते थे वो स्ट्रोंग रहते थे और उसको जो वहाँ पर बच्चेदानी का मुख होता था वो जल्दी से आराम से खुल जाता था, क्योंकि pregnancy के दौरान उसने बहुत सारे काम किए होते हैं जिसके चलते उसके जो बच्चेदानी का मुख इजीली खुल जाता है और उसमें स्टेमिना भी ज़्यादा रहती है, जिसके चलते वो थकते नहीं है और थकान की वजह से उसको आखिरी में सीजर का डिसीजन नहीं लेना पड़ता है। और हमारे यहाँ जो खाना बनाने का वो खड़े रह के करते हैं अभी, क्योंकि बस स्टैंडिंग किचन आ गए हैं, कपड़े वगैरह मशीन में है, झाड़ू पोछा हम करते नहीं है, करते हैं तो वो खड़े होके करते हैं। तो बैठने लायक एक भी काम नहीं, जिसके चलते जो नीचे के पार्ट की एक्सरसाइज हो वो काम अभी सब बंद हो गए हैं, तो उसके चलते भी सीजर के रेट बढ़ गए हैं। तो उसमें यहाँ पर यदि आप normal delivery के लिए जाना चाहते हो तो उसके लिए हमने आगे एक video बनाया कि तीन काम करने से डिलीवरी जो नॉर्मल होती है उसके रेट बढ़ जाते हैं। और यहाँ पर यदि आपको थकान की वजह से दिक्कत आती है तो यहाँ पर लेबर के दौरान यदि आपको थकान लग रही है या फिर आपको वहाँ पर ऐसा लगता है कि अभी आगे नहीं, अभी मुझे सीजर करा लेना है क्योंकि पेन सहन नहीं हो रहा है, तो पेन को भी कम करने के लिए और थकान को भी कम करने के लिए हम एक टेक्निक बताने वाले हैं जिसको lamaze technique कहते हैं। बहुत ही सिंपल टेक्निक है। यदि आप लेबर के दौरान उस टेक्निक का इस्तेमाल करेंगे, एक breathing technique है, बहुत ज़्यादा लंबी चीज़ भी नहीं है, breathing technique है। उस तरह से यदि आप अपने ब्रीथिंग को कंट्रोल करेंगे, उस तरह से आप श्वास लेंगे तो वहाँ पर आपको कोई भी तरह की दिक्कत नहीं आएगी, थकान नहीं होगी, लेबर है वो अच्छे से आगे बढ़ेगा। तो वो lamaze technique क्या होती है, उसको किस तरह से कब कब इस्तेमाल करनी चाहिए और उसके फ़ायदे क्या क्या है, वो इस video में हम डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। तो आखिरी तक जुड़े रहिएगा फ्रेंड। video अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। अभी तक Garbh Guru को Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए शुरू करते हैं, बिना थके बिना वहाँ पर पेन के normal delivery कैसे हो पाएगी वो भी जल्दी से। पहले के ज़माने में जब मेडिकल फैसिलिटी इतनी ज़्यादा नहीं थी तब अलग अलग तरीके की टेक्निक इस्तेमाल करके labor pain को फास्ट और इजी बनाने की कोशिश करते थे। जैसे कि मसाज टेक्निक थी, अलग अलग तरीके से मसाज करते थे नीचे के पार्ट में, एब्डोमेन पे, जिससे जो लेबर होता है, labor pain होता है वो थोड़ा सा कम हो, लेबर का जो टाइम हो वो भी थोड़ा सा कम हो और इजीली जल्दी डिलीवरी हो जाए, बच्चेदानी का मुख खुल जाए।
तो इसी तरह से दूसरी टेक्निक में ये थी कि lamaze technique. Lamaze technique यानी कि एक तरह की breathing technique जो डॉक्टर फर्नाड ने 1950 में सर्च की थी। और वो lamaze technique किस तरह से इस्तेमाल की जाती थी, वो एक breathing technique थी। Breathing technique किस तरह से काम करती थी, वो आपकी थकान को कम करती थी। थकान को कम करके आपके अंदर ऑक्सीजन जो रहता है उसका लेवल बढ़ाती थी। तो बच्चे को भी पूरा ऑक्सीजन मिलता है और माँ को भी पूरा ऑक्सीजन मिलता है, तो बिना थके लेबर अच्छे से प्रोग्रेस होता था। lamaze technique दूसरा काम ये भी करते हैं कि वो आपकी बच्चेदानी का मुख जो होता है उसको खोलने में हेल्प करती है। आपका लेबर जो रहता है, जब पेन आएगा तो पेन क्या काम करेगा, वो बच्चे को नीचे पुश करेगा और बच्चेदानी का मुख खुलेगा। पेन का मेन काम ये है, जब जब पेन आएगा बच्चा नीचे खिसकेगा, बच्चेदानी का मुख खुलेगा। तो यदि आप lamaze technique का साथ में इस्तेमाल करते हैं तो जो पेन है वो फ्रूटफुल रहेगा, वहाँ पर जो उसका काम है बच्चेदानी का मुख खोलना वो काम करेगा। कभी-कभी क्या होता है कि फॉल्स पेन होते हैं, बहुत ज़्यादा दर्द रहता है लेकिन बच्चेदानी का मुख ही नहीं खुलता है और आखिरी में थक के हमें सीजर का डिसीजन लेना पड़ता है क्योंकि बच्चा अंदर सफोकेट हो जाता है, तो सीजर करके बच्चे को बाहर निकालना एक लेवल पे ज़रूरी हो जाता है। तो lamaze technique ये भी काम करेगी कि वो आपकी थकान तो कम करेगी लेकिन बच्चेदानी का मुख को भी जल्दी से ओपन करेगी। तीसरा काम ये करती है कि आपको रिलैक्स रखती है। यदि आप रिलैक्स रहेंगे, स्ट्रेस कम होगा, आप फ्रेश रहेंगे, तो चाहे दो घंटा ज़्यादा लेबर चले लेकिन आप वहाँ पर एक्टिव रहेंगे तो जल्दी से डिलीवरी हो जाएगी। तो अब lamaze technique है क्या, वो कैसे आप इस्तेमाल करेंगे? lamaze technique यानी कुछ नहीं, breathing exercise एक तरह की। जब आपका labor pain शुरू होता है तब से आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं और उसकी प्रैक्टिस आप आठवें नौवें महीने में भी कर सकते हैं। आठवें नौवें में भी बच्चे को ऑक्सीजन अच्छे से सप्लाई करने में वो हेल्प करता है, बच्चे का ग्रोथ करने में भी वो हेल्प करता है। तो lamaze technique में होता क्या है, पहले तो आपको अपनी नाक से डीप ब्रीथ करना है और इस तरह से मुंह से बाहर निकाल देना है। नाक से आपको डीप ब्रीथ लेना है और बहुत ही फोर्सफुली आपको मुख से बाहर निकाल देना है। इस तरह से आप करेंगे दो तीन बार तो आपको पता चल जाए। आप अभी भी अपनी video देखते देखते भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, बहुत ही ईजी है ये। तो जब लेबर आपका शुरू हो तो आप कर सकते हैं। पेन के पहले के बीच में जो टाइम मिलता है, यानी कि दो पेन के बीच में आपको टाइम मिलेगा, तब भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जब आपको लगे कि मुझे थकान हो रही है, अब आगे नहीं कर पाऊंगी, तब भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चे को यदि ऐसा बोलते हैं कि अंदर बच्चा डिस्ट्रेस हो रहा है या फिर उसको ऑक्सीजन कम मिल रहा है, तब भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो lamaze technique इस तरह से आप इस्तेमाल करेंगे तो बच्चे की मूवमेंट अच्छी होगी, बच्चा अंदर एक्टिव रहेगा, बच्चे को ऑक्सीजन अच्छा मिलेगा और आपकी थकान भी कम होगी, आपका भी ऑक्सीजन लेवल अच्छा रहेगा और जो लेबर का टाइम है वो कम होगा और बच्चेदानी का मुख अच्छे से खुलेगा। तो इसके बहुत सारे फायदे हैं और वो बहुत ही इजीली आप कर सकते हैं, घर पे बैठे बैठे भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, लेबर के दौरान भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसमें से भी कुछ क्वेरी है, कुछ कन्फ्यूजन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ ही सकते हैं या फिर आप हमें Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे क्यू एन एल होते रहे, जल्दी से आंसर मिल जाएंगे। और कुछ भी समझ में ना आए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर देना है। अभी तक Subscribe नहीं किया Garbh Guru तो कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलो फ्रेंड, फिर जल्दी से मिलेंगे नए वीडियोस के साथ। तब तक के लिए stay healthy, stay happy, bye.